अट्रिम्फ आफ सर्जरी और सधिविज्ञान की विजए हेलो माई डिय स्टुडेंट्स वेलकमें देश सेशन आफ इंग्लिस टीचिंग अंगरी सिक्षन के इस सत्तर में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम लोग क्लास 10 सप्लिमेंटरी रीडर के फर्स चेप्टर अट्रिम्फ हफ सर्जरी के लास्ट पार्ट को अंतिम पार्ट को पढ़ने जा रहे हैं अगर आपने इसके पहले के चार पार्टस नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पढ़ी है जाकर देख लीजेगा आईए देखें ट्रुकी सस्थ हो जाता है की नही क्या वहाँ अपने घर अपनी मालकिं के पास जा पाता है या नहीं नरेटर ने कहा कि वी कुड़ हार्डली बिलीव इट फिन दा ब्रांडी केम तो पुट अ फाइनल एज अंट्रेकिस कांस्टिटूशन हमें मुश्किल से विश्वास हुआ विश्वास ही नहीं हो रहा था वेन दा ब्रांडी केम जब ब्रांडी भेजी जाने लगी ब्रांडी आने लगी शराब आने लगी To put a final edge on Tricky's constitution, Tricky के शरीर को मजबूत बनाने के लिए प्रांडी आने लगी, for a few nights, कुछ रातों को. The fine spirit was rolled around, inhaled and reverently drunk, कुछ रातों को मदिरा मेरे सभी साथियों ने सुंगी, इन्हेल में सुंगी and reverently drunk, और बड़े आदर पुर्वक, reverently means आदर पुर्वक, सम्मान पुर्वक, ड्रंक, पिया, मदिरा को. There were days of deep content, वे दिन बहुत संतुष्टी देने वाले थे, deep means गहरी, content means संतुष्टी, संतोष. Starting well with the extra egg in the morning, तो morning में प्राता है में, extra एक अतिरिक्त अंडे खाने को मिलते थे. Improved and sustained by the mid-day wine, और दो पहर को नियमित रूप से मदिरा पीने को मिली. Mid-day means मद्ध दिन अर्थाद दो पहर को. Wine मिली and finished luxuriously round the fire with the pranady. और हम बड़े आराम से ऐसे luxuriously ऐसे आराम से आग के चारो ओ ठंडी का सिजन था. बैठ कर हम ब्रांडी पीते थे. It was a temptation. Temptation means lalach. It was a temptation to keep trikkhi on as a permanent guest. तो कहा लालच हुआ कि trikkhi को इस्थाई मेहमान बना कर रखा जाए. A permanent guest, permanent इस्थाई, guest मेहमान. But I knew, पर में जानता था. Mrs. Pampre was suffering की स्रीमती Pampre कस्ट में थी. And after a fortnight और एक पखवारे के बाद, अर्था दो सब्ता के बाद, fortnight means पखवारा, पक्ष 15 दिन का समय. Felt compelled to phone, तो एक पक्ष के बाद, 15 दिन के बाद, मैंने उन्हें फोन किया. बाद्धे होकर, compelled बाद्धे होकर, forced होकर, मजबूर होकर फोन किया. And tell her that, और उनसे वताया कि, the little dog had recovered कि छोटा कुटा स्वस्थ हो गया है. And was awaiting collection. और आप आजाएं और उससे ले जाएं, collection करें, अर्थात ले जाएं. Within minutes, about 30 feet of gleaming black metal drew up outside the surgery. तो within minutes, कुछ ही मिनिटों में, about 30 feet of gleaming black metal. तो black metal काले काले धातुओं की बनी, चमचमाती, gleaming चमचमाती, लगभग 30 feet, लंबी, गाड़ी, सरजरी चिकित सालाय के बाहर आकर रुकी. ड्रीव अप आउटसाइड दा सरजरी, सरजरी चिकित साले जो थाया, क्लीनिक डॉक्टर का, उसके आउटसाइड बाहर आकर रुकी. अग्टार ने दर वाजा खुला, और मैंने अंदर बैठी मिस्स पंफ्रे को कषनाई से ही पहचाना and I could just make out the figure उस चेहरे को तस्वीर को आप मिस्स पंफ्रे almost lost in her interior पड़ी मुश्किर से पहचाना her hands were tightly clasped उनके हाथ कसकर एक दूसरे में फसे हुई थे tightly कसकर clapsed फसे हुई थे in front of her उनके सामने तो उनके हाथ उनके सामने कसकर एक दूसरे से फसे हुई थे her lips trembled उनके होट काँ पहे थे oh Mr. Harriet, aray Mr. Harriet, do tell me the truth सच-सच मुझे बताओ is he really better क्या वह निश्चित रुप से सही माइने में वास्तों में क्या वह ठीक हो गया है yes, जी हाँ he is fine वह ठीक है there is no need for you to get out of the car आपको कार से नीचे उतरने की जरूरत नहीं है I'll go and fetch him मैं जाकर उसे ले आता हूँ fetch him, fetch me Salana I walked through the house into the garden मैं घर से निकल कर बगी ची में गया a mass of dogs was hurtling round and around the lawn कुत्तों का जुंड लान में दोड़ कूद कर रहा था and in the middle and around the lawn के चारों तरप कुत्तों का जुंड दोड़ कूद कर रहा था and in the middest और उसके बीच में ears flapping कानों खोब फ़फडाता हुआ tail wagging पूझ को हिलाता हुआ was the little golden figure of tricky छोटा सा सुनहरे रंग का tricky था in two weeks दो सप्ता में he had been transferred into वह परिवर्तित हो गया था transferred हो गया था परिवर्तित हो गया था into a lid, लोचदार hard-musled animal शक्त तंतुओं वाला पसु में पदल गया था he was keeping up well with the pack वह जुन्ड के साथ भली भात खुल मिल गया था stretching out in great bounds तो लंबी छलांग लगाने लगा था stretch means फैलाना stretching out in great bounds लंबी छलांग लगाने लगा था his chest almost brushing the ground और उसका सीना उसकी छाती जमीन को लगभव छुने लगी थी I carried him back along the passage मैंने उसे वापस लाया I carried him मैंने उसे उठाया along the passage गलियारा passage means गलियारा to the front of the house मैंने उठाकर गलियारा पार कराया घर के आगे का भाग in front of the house तो घर के आगे का भाग जो था जिसमें गलियारा था उसको पार कराया the chauffeur was still holding the car door open शोफर अभी भी कार का दरवाजा खोले खड़ा था and when Tricky saw his mistress ये ट्रिक्की की mistress Mrs. Pumphrey और ये शोफर दरवाजा खोले खड़ा है और जब Tricky ने अपनी मालकिन पंफरे को देखा दोड़ गया saw his mistress अपनी मालकिन को देखा तो he took off from my arms तो वह मेरी बाहों से कूद गया in tremendous leap बड़े आश्यर जनक कूद में कूदा and sailed into Mrs. Pumphrey's lap और दौड कर भाग कर स्रीमती पंफरे के कूद में गया she gave a startlet with chowk गई and then had to defend herself और तब उन्हें अपना बचाओ करना पड़ा defend herself as he swarmed over her क्योंकि उनके आस पास उचलकूद करने लगा licking her face and barking उनके चेहरे को चाटने लगा और भौकने लगा चाट रहा था भौक रहा था during the excitement इस उत्तेजना के दवरा इसी समय जब ये उत्तेजना थी उसी समय I helped the chauffeur to bring out the beds, toys, cushions, coats and bowls इसी छण मैंने शोफर की मदद किया लाने में बिस्तर, tires खिलोने, cushions, गद्धिया, coats and bowls, coat तथा कटोरे, नाना which had been used इन में से किसी का भी उपयोग नहीं किया गया था As the car moved away, जब कार मोड़ी चल दी, जब कार चल दी, Mrs. Pumphrey leaned out of the window, तो Mrs. Pumphrey ने खिलकी से बाहर सिर निकाला Lained out of the window, window के बाहर, खिलकी के बाहर सिर निकाला, जुक गई, tears shown in her eyes, उनके आँखों में आसु दिखाई दिये जिल मिला रहे थे, Her lips trembled, उनके होट, lips miss hot, trembled काप रहे थे Oh Mr. Harriet, Aray Mr. Harriet, she cried by cheeky, How can I ever thank you, मैं आपका किन शब्दों में आभार ब्यक्त करूँ? How can I ever thank you, मैं आपका किन शब्दों में आभार ब्यक्त करूँ? This is a trim of surgery, इसे तो सल्लेक्रिया की विजय कहा जाएगा, सर्जरी की विजय कहा जाएगा, और सधिविज्ञान की विजय कहा जाएगा, पिरे छात्रों मिद करता हूँ कि आपके लिए हिंदी एक्स्प्लानेशन हिल फुलोगा, question answer का then next वीडियो में करेंगे, thanks for watching me.